नमस्कार जी, मैं मंजू। लंबे टाइम से आप Chrysanthemum के फ्लावर्स को एंजॉय कर रहे होंगे और जो आपके पहले से खिल रहे होंगे और वो अब सूख रहे होंगे। तो next season के लिए हमें प्लांट्स इनके कैसे बचाने हैं और अभी जो सूख रहे हैं तो उनके साथ क्या करना है, तो ये मैं आपको अभी बताऊंगी। तो अभी हम वो वाला पोट, जो भी जितने भी पोट्स होंगे आप जितने रखना चाहते हैं, तो पहले निशानी लगा दीजिए कि कौन-कौन से कलर के हैं आपके पास। ज़्यादा पोट हैं आपके पास तो ज़्यादा ना रखिए, फिर एक आधा कोई रख सकते हैं, जैसा आपका मन करे। और अब हमने क्या करना है, उस पर प्रूनिंग कर देनी है और जिस भी कलर के हैं तो वो लिख लेना है ताकि आपको अगले सीज़न के लिए याद रहे कि इसमें कौन से कलर के प्लांट्स हैं और हमें इसकी कटिंग से दूसरे प्लांट्स बनाने हैं। तो ये मेरे एक पोट में इस तरह से अब इनकी लाइफ पूरी हो गई है, ये सूख गए हैं। तो मैं इनको क्या करूँगी, तो इनकी मैं हार्ड प्रूनिंग कर दूँगी। तो इस तरह से ये लंबे लंबे रखने की आपको ज़रूरत नहीं है, आप यहीं से नीचे से बस थोड़ा सा छोड़ के, इसमें मेरे कई सारे और भी पौधे लग रखे हुए हैं, तो ये यहाँ से यहाँ से कट कर दीजिए, ये थोड़ा सा छोड़ के, उंगली भर जितना ये लंबाई में छोड़ के बस यहाँ से ऐसे ऐसे कर दीजिए। ये सारा ये पूरा ऐसे कट कर दिया मैंने, नीचे से कट कर दिया। तो यहीं से हमारी, ये मेरा कोई अलग सा प्लांट लगा हुआ है, तो इसी में से हमारी ये न्यू न्यू इनकी रूट्स से भी, ये स्टेम से भी जो बची है, तो न्यू न्यू ग्रोथ होने लगेगी। और कई बार ऐसा होता है कि जो न्यू ग्रोथ है वो आ, फिर आ, समर आने से पहले वो फूल भी कई बार देने लगते हैं, अगर हम जल्दी इनकी प्रूनिंग कर दें। तो कट करने के बाद आपने ज़रूरत भर का पानी देते रहना कि इनके जो रूट्स हैं वो सूखे नहीं और पौधा जो हरा भरा बना रहे। तो कुछ दिनों में न्यू ग्रोथ हो जाएगी। और बस फिर अभी तो जहाँ पड़े हैं रख सकते हैं। और मई जून में जब हमारे बहुत ज़्यादा हाई टेम्परेचर जाता है तो इन्हें छाया वाली जगह में रखना है। और बरसात में जब बहुत ज़्यादा पानी पड़ता है तो लगातार पानी से इन्हें बचाना है। तो फिर चाहिए तो इन्हें जो हल्की फुल्की धूप में रख सकते हैं, जैसे दो चार घंटे की धूप मिल जाए सुबह की, वो इनके लिए बरसात के टाइम काफ़ी है। जो सर्दियों वाले इलाके होते हैं तो वो जून महीने में ही इनकी कटिंग ग्रो कर सकते हैं। और बाकी जैसे हमारे यहाँ बहुत ज़्यादा गर्मी पड़ती है तो जुलाई में भी गर्मी होती है, अगर जुलाई में अच्छी बरसात होने लगती है तो जुलाई में फिर इनकी कटिंग्स लगा दीजिए। तो कटिंग्स लगाने का वीडियो तो है ही, और यहाँ फिर रूट्स के साथ इनके जो ये मदर प्लांट ही हो जाएगा वो आपका, रूट्स के साथ ही इनके प्लांट्स अलग अलग लगा सकते हैं। तो उस पर भी मेरे खूब सारे वीडियोस हैं। तो बस यही सब करना है आपने। तो इसलिए मैंने कहा कि अगर एक कलर के आपके पास बहुत सारे पोट्स हैं तो ज़्यादा रखने की ज़रूरत नहीं है, तो ज़रूरत भर के ही रखें। तो ज़्यादा से ज़्यादा दो गमले या तीन गमले एक कलर के रख लीजिए। बाई चांस कभी बरसात के टाइम आप केयर नहीं कर पाते हैं या गर्मियों में केयर नहीं कर पाते हैं, कोई अदा जो किसी पोट्स के मर भी सकते हैं तो इस तरह से बस केयर करनी है। और कई बारी मई जून में इनको थोड़ी जहाँ जिस जगह में आपने रखा है ठंडक मिलती है तो तब उस टाइम भी फूल आने स्टार्ट होते हैं इनके, पर ज़्यादा अच्छे से नहीं आते हैं जितने कि विंटर के टाइम इनके फ्लावर्स आते हैं। इस टाइम हम जितने भी प्लांट्स इस तरह से पौधे पुराने रखेंगे तो वही हमारे अगले सीज़न के लिए उन्हीं से कटिंग लेंगे, वही मदर प्लांट हमारे होंगे। तो मेरा ख्याल है अब आपको समझ आ चुका होगा। इसी के साथ नमस्ते जी, शुक्रिया। बस पानी का ये ध्यान रखना है, ना बहुत ज़्यादा ना बहुत कम, बस ज़रूरत भर का पानी देना है आपने। तो यही सब इसकी केयर है।